झाले, बोल बोल जृत ताल्वक्छ tentar लिए हैं कि तुकरे की भी ग rätt गय जो हुआ हे पाहाड को ते देखीँह हमारे साथ पीसी थपलियान जो कि जो की जहरा दूं से आए हैं और तमाम दिखादू में यहां पर बहुत लोग हैं जो देहरादून से आए वे आखे इनकी क्या डिमांड से हम जानते हैं पीसी थपलियान जी है इसे जानकारी लेते हैं यह क्या ऐसा मुद्दा है जो आज जंतरमंतर इनको आना पड़ा देहरादून से सर पहले तो मैं आपका परीचे जानना चाहूंगी मैं उत्राखंड पूरुसेनिक अर्थसेनिक संयुक संगटन का जनल सेक्रेटरी हूं और ग्रेट सेर्ड राजधानी निर्मान अभियान का संग्रक्षक हूं हम एक साल से राजधानी के लिए देहरादून में धन्यवे बैठे वे हैं और वहां की राजय सरकार नहीं सुन रह हमारा कहना है कि किसी भी राजधानी के बिना राजधानी के बिना राजधानी के यह राजधान के खिलाप है इसके बावजूद एक डियो लेटर से इन्होंने आहिस्ताई राजधानी के रूप में देहरादून को घोशित किया और जबकि राजधानी निर्मान का जो आंदोलन हुआ उसमें रगातार एक निर्मान थी कि पारवतिया राजधानी पहाड में हो और उसमें जो उत्तरप्रदेश सरकार ततकाली उत्तरप्रदेश सरकार ने कौसिक समिती का गठन किया था और कौसिक समिती ने गहट सेंड को घोशित किया था कि गहट सेंड इस राजधानी हो ली चाहिए और उस समय उनिस सो चैने वे में जब नैस्नल फ्रंट सरकार थी तो अतकाली नैस्नल फ्रंट सरकार ने जब उत्तर प्रदेश पुर्णरकथन बिद्यक उनिस सो अठान वे बनाया तो उसमें राजधानी गैट सेंड रखा हुआ था लेकिन उसके बाद जब अतल भी अरिवाजपी जी की सरकार 2000 में आई तो उन्होंने उत्तर प्रदेश पुर्णरकथन बिद्यक 2000 का बनाया और उसमें राजधानी कायब कर दी संसस्तर भी चल रहा है तो आप लोग इस समय आये हैं पहले भी आप लोग जिसे कि अब संसस्तर चल रहा है तो आपको क्या लगता है कि आप लोग की सुनवाई हो पाएगी देखिए अगर लोग कंतर में इस से बढ़कर कुछ गई है अगर आज हम यहाँ पे लोग कंतरीक मांग को लेकर संसत की चाखट में बैठे वे हैं ये मांग लेकर कि इस राज़े की इस्ताई राजधानी का सीख राति सीख गोशना करो सेंटर ऑप दबावर होता है राजधानी और बिना इस राज़धानी के तुम इस राज़े को संचादित कर रहे हो यह तुम्हारे समिदान के खिलाप है सवा साल हो गया देरा दूर में लगाता रहे लेकिन धन्य पर हम सवा साल से बैठे वे हैं और वहां की राज़े सरकार कुछ नहीं सुन रही है पूरे उत्राखण में भरबन करेंगे जंता को विश्वास में लेते हुए हमें मांग करेंगे कि सीख राज़े की राज़धानी के एट्सरेंट किया जाए और अगर यह अंसुना करते हैं तो निशित रूप से वो लोग तंत्र के स्वास्ते के लिए ठीग नहीं तो आप लोग अभी कितनी संख्या में आप यहां है हैं alag-alag dilly के जनपरदिनिति यहां पर आ रखे हैं और एक्ही सब यहां बेटे हुए हैं हम लोग इतने सबसब नहीं है कि जो हम बसुष भरकर यहां पर आते हम लोग अंदोनें कारी है और अपने अपने जिल्लों का पर्दिन तो हमने यहां पे रखा हुआ है और दिली के लोग भी यहां पे हमारे समर्दन में आ रहे हैं अगर आपने बताया जिस तरीके से कि अभी आपका मांग पूरा नहीं हुआ तो आप लोग आगे भी धड़ने करेंगे हम जिनतर आंदोलन करेंगे और अगा इस लोग तांतरिक मांग को निस्ति रूप से हम सरकार को शुका के रखेंगे अगर इनकी मांग यह पूरी नहीं हुआ तो यह आंदोलन चलता ही देखिए हमारे साथ एक और शक्स जो हैं शामिल हो चुके हैं हमारे साथ बादचीत करने के लिए इनसे बादचीत करते हैं पहले इनका परीचे जान लेते हैं सर अपना परीचे हुआ है उनकी राजधानी का जिगरत है लेकिन उत्तरपरदेश राजय पनर गेठन बिल में कहीं भी उत्राखनी की राजधानी का जिगरत नहीं है सरकार को भी चेतावनी देना चाहते हैं कि अगर आपने सीख रही गैर्शन अस्ताई राजधानी का निर्मार नहीं किया तो यह बहुत बड़ा आंदुलन हम खड़ा करने मारे हैं और भी आंदुलन भड़ा करेंगे कहां पर दिल्ली के चंतरमंतर ही करेंगे या कोई आलडी देरादून में हमारा तीन मैने से पहले हमारा आंदुलन लगातार अनुवत रूप से चला है और इसको हम जो देरादून से लेकर दिल्ली से लेकर और पूरे उत्रा खंड के तेरा जन्पदु में इसांदलन को ले जाएंगे और इतना उग्रा अंदूलन होडा की सरकार को घुटने टेकने पड़ेंगे कब तक करने का अंदुलन की तैयारी कब तक की अगर ये सुनवाई नहीं होती है हम तो सरकार से आगरा कर रहे हैं निवेदन कर रहे हैं इसी सीथ कालिन सत्र में वो कैरिसेंड राजधानी का विदेख विदान सबा के अंदर लाएं और अगर वो केरिसेंट विदेख नहीं लाते हैं तो हम इस आंदुलन को बहुत तेजी से आगे बढ़ाएंगे इनका यही कहना है अगर इनकी दिमांड स्पूरी नहीं होती है तो इस आंदुलन को यह बहुत ही पड़े पेमाने पर करेंगे तो आप लोग खुछ खबर को देखते रहे हैं खुछ खबर को सब्सक्राइब, लाइक, शेर, कमेंट्स एंड बैल आइकों दबाना ना भूलें गंजुकी नारत के रूप में देहरा दूर में इसी तरह का बेंग्याद पक जागर लगा करके वहाँ की राचे संकार और शंका को देखाना का क्यां कर चुके हैं नारत का ताहरे रहा है घराब सब से अमोदेगें पर कल जुकी नारत किस्ना भगोर जी के गंजुक पर गंजुक पर जाजुकी अजुकी आपने यह पोशाख पहनी है क्या उदेश है इस पोशाख को पहने का च्टाना क्या चारे सरकार के आगे नारत जो होता है सब जानता है कि नारत क्या है जब इसने नारत ने उत्राखंड की हालत देखी तो फिर यहां अवतार लिया और उसके बाद यह जंता और सरकार को जगाने का प्रियास करेगा अभी यहां पर जागर लगेंगे हमारे व्यंगात्मक जागर होंगे और यह जागर लगाए जाएंगे और इस जागर के माध्यम से जंता को भी और सरकार को भी जगाए जाएगा कोई है कि जब कोई बीमार होता है उसको कुछ भी बोले तो कर लेता है उसी तरह से कि बैह सब कुछ करके देख लिया यह भी करके देख लेते हैं अगर होता है तो ठीक है नहीं तो फिर कुछ और रास्ता अपनाएंगे अभी तो हम शांती से जागर कर रहे हैं नहीं तो फिर आंदोलन होगा फिर बहुता है तो यह सरकार से आगे यही जताना चा रहे हैं कि इनका यह मेलोग देशे है कि सरकार जो सोई वी है वो उड़ जाए और इनकी मांगो को जो है वो पूरा करें को मुझण लो चा मानो चा कोई ता कुछ आणूच अलसा सा So अब क्या हो लो ये पाहाड को अब क्या हो लो ये गणवाला को अब क्या हो लो ये पाहाड को अब क्या हो लो